स्वागत है दोस्तों आपका अपने YouTube channel Civil Onspot में। तो आज की वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं जो हम लोगों ने टॉपिक डिस्कस करा हुआ है porosity, इसके हम लोग क्विक शॉर्ट नोट्स देखने वाले हैं यहाँ पे। तो अगर मैं porosity की बात करूँ सबसे पहले तो इसको हम किससे डिनोट करते हैं, ईटा से डिनोट करते हैं। और ये porosity हमारे पास क्या होता है, इसका अगर हम रिलेशन देखें तो ईटा को हम क्या बोल सकते हैं, अगर हम इसको परसेंटेज की फॉर्म में लिखना चाहें यहाँ पे तो इसको हम बोल सकते हैं volume of void divided by volume of soil into hundred. इससे पहले हम लोगों ने वॉइड रेशियो के बारे में डिस्कस करा था, वो क्या होता था यहाँ पे volume of void divided by volume of solid. लेकिन यहाँ पे porosity की अगर बात करें तो विद रिस्पेक्ट टू हम लोग किसके देखते हैं, सॉइल के रिस्पेक्ट में देखते हैं। तो इसका मतलब निकल कर आता है हमारी सॉइल में कितनी वॉइड्स हैं विद रिस्पेक्ट टू अगर हम बात करें तो वॉल्यूम ऑफ सॉइल के ही। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। Porosity हमें क्या बताता है, यह बताता है कि सॉइल में कितनी वॉइड्स हैं विद अगर विद रेफरेंस हम बात करें तो किसके रेफरेंस में बात कर रहे हैं, वॉल्यूम ऑफ सॉइल के रेफरेंस में बात कर रहे हैं। और ये वॉइड रेशियो होता है वो विद रेफरेंस किसके बात करता है, वॉल्यूम ऑफ सॉलिड के रिस्पेक्ट में हम बात करते हैं। तो ये चीज़ ध्यान रखेंगे। उसके बाद में हमने देखी थी रेंज इसकी। अगर हम रेंज की बात करते हैं तो रिप्रेजेंटेशन कैसे कर सकते हैं हम, देखिएगा यहाँ पे। अगर इसकी हम वैल्यू की बात करते हैं तो ये क्या होती है, ग्रेटर देन जीरो होती है और लेस देन वन होती है। तो porosity की वैल्यू जो है जीरो से लेके वन के बीच में लाई करती है। इसको ऐसे भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं, आपको ऐसे भी देखने को मिल सकता है परसेंटेज की फॉर्म में जीरो परसेंट और लेस देन हंड्रेड परसेंट। इसकी मैंने डिटेल में डिस्कशन करी हुई है जो इससे पहले वीडियो आई थी, तो आप वो देख सकते हैं। आप इसको अगर डीपली समझना चाहते हैं ये सब वैल्यू कैसे आई है यहाँ पे। इसमें हम क्या देखने वाले हैं, इसमें मैं आपको क्विक रिवीजन करवा रहा हूँ। यहाँ पे जो चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है और ये चीज़ें आप नोट डाउन कर लोगे अपने पास, यही चीज़ें आपको एग्जाम में पूछी जाएंगी। तो ये यहाँ पे तीन इसकी रिप्रेजेंटेशन है, इनमें से किसी भी फॉर्म में आपको एग्जाम में पूछा जा सकता है। उसके बाद में हमने कुछ इंपॉर्टेंट रिलेशन देखे थे। जो porosity होता है अगर उसको वॉइड रेशियो की टर्म में लिखें तो क्या होता है हमारा, porosity is equal to void ratio divided by one plus void ratio. और अगर इसको हम वॉइड रेशियो की फॉर्म में लिखना चाहें तो कैसे लिख सकते हैं, porosity divided by one minus porosity. तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रिलेशंस हैं, ये आपको ध्यान में रखने हैं। एक मैंने नोट्स में पॉइंट भी आपको लिखवाया था यहाँ पे, अगर हम नोट में पॉइंट लिखें यहाँ पे, सॉरी, यहाँ पे अगर मैं बात करता हूँ, ये हमारे पास वॉइड रेशियो है और porosity है, ये दोनों हमें क्या बताते हैं, तो लिखिए यहाँ पे बोथ, शॉर्टकट लिख रहा हूँ यहाँ पे मैं, ई एंड ईटा। ई किसके लिए, वॉइड रेशियो के लिए, और ईटा किसके लिए, porosity के लिए है। तो both E and eta signifies, signifies का मतलब बताते हैं हमें, क्या बताते हैं यहाँ पे, water holding capacity of medium, water holding capacity of medium. अब इस मीडियम की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे मीडियम क्या हो जाएगा हमारा, सॉइल हो जाएगा। अब ये वाटर होल्डिंग कैपेसिटी कैसे बताते हैं, क्योंकि इन दोनों में अगर मैं बात करूँ वॉइड रेशियो में और porosity में, अगर इसके ऊपर की डिनोमिनेटर की अगर हम बात करें तो क्या आता है, वॉल्यूम ऑफ वॉइड आता है उसमें, और वॉइड्स में क्या होता है, हमारा वाटर क्या होता है, स्टोर होता है। इसलिए ये दोनों क्या बताते हैं हमें, वाटर होल्डिंग कैपेसिटी के बारे में भी बताते हैं। तो ये पॉइंट आपको एग्जाम में पूछा जा सकता है, इसको भी आप ध्यान में रखेंगे। नेक्स्ट अगर मैं यहाँ पे बात करूँ तो नेक्स्ट हम इसकी सिग्निफिकेंस की बात करेंगे। तो इसके लिए पहले मैं आपको लिख देता हूँ यहाँ पे वॉइड रेशियो किसके बराबर था, volume of void divided by volume of solid. और porosity की अगर मैं बात करूँ तो ये किसके बराबर था, ये था हमारा volume of void divided by volume of soil. ये आज ही हमने देखा यहाँ पे। अब यहाँ पे अगर मैं बात करूँ, अगर मैं क्या करता हूँ यहाँ पे वॉल्यूम ऑफ वॉइड को क्या करता हूँ मैं चेंज करता हूँ, वॉल्यूम ऑफ वॉइड को क्या करा मैंने, चेंज करा। अब इन दोनों में से अगर मैं बात करूँ तो वॉल्यूम ऑफ सॉलिड पे यहाँ पे कोई भी इफेक्ट हमें देखने को पड़े मिलेगा क्या, तो वॉल्यूम ऑफ सॉलिड पे हमें कोई भी इफेक्ट देखने को नहीं मिलेगा, और वॉल्यूम ऑफ सॉइल पे हमें यहाँ पे इफेक्ट्स देखने को मिलते हैं। अगर मैं यहाँ पे बात करूँ शॉर्टकट यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ इफेक्ट, आपके समझने के लिए लिख रहा हूँ यहाँ पे मैं सिर्फ ये चीज़ कि अगर मैं वॉल्यूम ऑफ वॉइड को चेंज करता हूँ तो वॉल्यूम ऑफ सॉलिड की टर्म में हमें कोई भी यहाँ पे चेंजेस देखने को नहीं मिलेंगी, लेकिन वॉल्यूम ऑफ सॉइल में हमें चेंजेस देखने को मिलेंगी। क्यों देखने को मिलेंगी? क्योंकि वॉल्यूम ऑफ सॉइल किसके बराबर होता है, volume of solid plus volume of void. तो अगर आप ये वीडियो फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो मैं आपको बता दूं, इससे जो लास्ट लेक्चर हमने लिया था, इससे जो पहला लेक्चर था उसमें मैंने प्रॉपर आपको ये एक्सप्लेन करा हुआ है। विद हमने वहाँ पे एक थ्री फेज सिस्टम की डायग्राम ली हुई थी सॉइल की, तो उसके थ्रू मैंने प्रॉपर आपको ये बताया हुआ है, तो उसको आप देख लीजिएगा वहाँ पे। यहाँ पे मैं आपको सिर्फ शॉर्ट नोट्स के थ्रू बता रहा हूँ जल्दी जल्दी कि आपको क्यों क्या क्या याद करना है, ताकि ज़्यादा वीडियो को लंबी नहीं करेंगे हम, यहाँ पे शॉर्ट रखेंगे। तो यहाँ पे मैंने आपको क्या बताया कि जो वॉल्यूम ऑफ सॉइल है हमारा, उसमें क्या होता है, सॉलिड का कंटेंट भी होता है और वॉइड्स का कंटेंट भी होता है। तो वॉइड्स को चेंजेस करूँ, चेंज करूँगा मैं यहाँ पे, तो सॉइल में भी हमें चेंजेस देखने को मिलेंगी, बी में हमें चेंजेस देखने को मिलेंगी। अगर इसकी वैल्यू पहले फाइव परसेंट थी, अब मैं टेन परसेंट करूँगा तो यहाँ पे बी भी चेंज होगा। लेकिन वॉल्यूम ऑफ सॉलिड, अगर मैं वॉल्यूम ऑफ सॉलिड की बात करूं तो अगर मैं वॉइड्स को चेंज करता हूं तो वॉल्यूम ऑफ सॉलिड में कोई भी इफेक्ट देखने को नहीं मिलता हमें। इसलिए अगर मैं थ्योरेटिकल सिग्निफिकेंस की बात करूं तो वॉइड रेशियो का ज़्यादा है, और प्रैक्टिकल सिग्निफिकेंस की बात करूं तो porosity का ज़्यादा है। ये चीज़ ध्यान रखेंगे। अब इसका क्यों सिग्निफिकेंस यहाँ पे थ्योरेटिकल है, क्योंकि ये हमारा वॉल्यूम ऑफ सॉलिड की अगर मैं बात करता हूँ तो volume of solid is a stable term.
stable term. किसके कंपैरिजन में स्टेबल टर्म है ये अगर मैं बात करूं as compare to volume of soil, compare to volume of जो हमारा यहाँ पे वॉल्यूम ऑफ क्या होता है हमारा यहाँ पे सॉइल होता है। क्यों? क्योंकि वॉल्यूम ऑफ सॉइल किसके ऊपर डिपेंड कर रहा है यहाँ पे, वो यहाँ पे वॉल्यूम ऑफ वॉइड के ऊपर डिपेंड कर रहा है। तो ये था आज का लेक्चर हमारा, जिसमें हम लोगों ने porosity के जो जितने भी क्योंकि नोट्स थे, short notes जो इसके बेसिस के ऊपर क्वेश्चन बन सकते हैं वो देखे हमने यहाँ पे। तो नेक्स्ट क्लास में हम क्या डिस्कस करेंगे, डिग्री ऑफ सैचुरेशन के बारे में डिस्कस करेंगे। तो आज की वीडियो देखने के लिए thank you guys. और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक करिए अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो।